आज हम बना रहे हैं सिंपल सी थाली, दाल चावल सब्ज़ी रोटी, जो कि सभी के घर डेली में बनती है। तो आज मेरे यहाँ बन रही है कद्दू की सब्ज़ी। शायद कद्दू की सब्ज़ी का नाम सुनकर लगता होगा ना कि कद्दू की सब्ज़ी ज़्यादा पसंद नहीं करते हैं ना सभी लोग। मेरे यहाँ बच्चे नहीं खाते हैं कद्दू की सब्ज़ी। तो ये दाल हमने क्या करा है, पहले धो ली है और धोने के बाद इसे अच्छे से पहले दो तीन बार धो लिया था और फिर उसके बाद मैंने इसको कुकर में डाल दिया है और अब ये हम रख देंगे गैस पर इसे पकने के लिए। तो मैं थोड़ा सा इसमें तेल या घी जो भी आपको लगे वो थोड़ा डाल देते हैं। तो इससे क्या होता है ना कि जो पानी निकल के बाहर आता है वो नहीं आता है। लेकिन ऐसा नहीं है, पता नहीं मेरा कुकर ख़राब हो रहा है या क्या है, वो पानी निकल कर बाहर आ गया था फिर भी। तो देखिए जब तक मैंने दाल को दूसरे बर्नर पर शिफ्ट कर दिया है, तब तक हम चावल भी धो के तैयार कर लेते हैं। तो चावल मैंने ले लिया है, देख लिया था थोड़ा साफ़ ही थे, पर फिर थोड़ा बीन भी लिया उनको और ये धोकर अभी साइड में हम रख देंगे। तब तक हमारे चावल थोड़े भीगेंगे। उससे क्या होता है, थोड़ी देर पहले अगर चावल धो के रख देते हैं तो उसके बनाने के टाइम पे वो बहुत अच्छे बनते हैं। तो मैं इस तरह से ही धोकर रखती हूँ, पानी भर कर नहीं रखती हूँ, पानी को निकाल देती हूँ चावल का। तो अब हम ये कर लेते हैं दाल को फ्राई करने की तैयारी। तो देखिए उधर कुकर में दाल बन चुकी है और दाल का पानी भी निकल चुका है अच्छे से, बाहर निकल गया है बाहर। तो मैंने क्या किया है कि प्याज काट लिए और प्याज काटने के बाद दो हरी मिर्च काट ली हैं। अब तीखा अगर आपके यहाँ ज़्यादा खाना पसंद करते हैं तो आप हरी मिर्च ज़्यादा भी डाल सकते हैं। और ये थोड़ी सी लहसुन की कलियाँ ले ली हैं जिन्हें भी हम बारीक बारीक चॉप कर लेंगे। फिर क्या किया है कि एक टमाटर भी ले लिया है। तो ये दाल फ्राई करने की हमारी जो चीज़ें हैं ना सब, ये हम तैयार कर कर रख रहे हैं। तो तब तक हमारी चावल भी फूल जाएँगे अच्छे से और दाल का कुकर ठंडा भी हो जाएगा, तभी तक हम इस साइड में ये सारी चीज़ें काट कर रख लेते हैं। तो टमाटर काट लिए हैं और हरा धनिया भी साथ में काट कर ही रख ले रहे हैं ताकि इसे बाद में ना काटना पड़े। तो ये बस हम सब तैयारी कर ले रहे हैं। अब ये क्या किया है, दाल की तड़के की तैयारी तो हो गई है, अब मुझे बनाना है सब्ज़ी कद्दू की। तो कद्दू की सब्ज़ी के लिए मैंने ये कद्दू ले लिया है। अब कद्दू को क्या करना है कि कट कर लेना है। तो पहले हम इसे इसका ऊपर का जो ये पार्ट है इसे निकाल कर अलग कर देंगे और फिर उसके बाद हम इसे छील लेंगे। तो मैंने ये पूरे कद्दू को छील कर एक साइड में अलग से रख लिया था। ये देखिए छिलके हमारे सारे निकल गए हैं। मैं बहुत ज़्यादा नहीं छील रही, थोड़ा ग्रीन रहने दिया है इसमें। तो इसे हमने साइड में रख लिया है। अब इसे अच्छे से धो लिया है। धोने के बाद इसे हम कट कर लेंगे। तो कद्दू को हमें इस तरह से काट लेना है।
और ये कद्दू की सब्ज़ी बहुत ही फटाफट बन जाती है और इसमें कुछ भी ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। खाने में तो ये जिसको पसंद है उसे अच्छी लगेगी। वैसे जिसे नहीं भी पसंद है ना तो इस तरह से बनाएँगे तो वो भी खैर खा लेंगे, क्योंकि मुझे इतना विश्वास है। जो नहीं खाता है ना वही पसंद कर कर लेता है। अगर आप ऐसे बनाते हैं और आप कैसे बनाते हैं वो मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताइए। फिर ये कद्दू ले लिया हमने, कट कर लिया है। उसके बाद मैंने क्या किया है, हरी मिर्च ले ली है। हरी मिर्च, इसमें भी मैं दो ही हरी मिर्च यूज़ कर रही हूँ। वैसे कद्दू में थोड़े से तीखापन चाहिए रहता है तो आप हरी मिर्च की मात्रा बढ़ा सकते हैं। अब मैंने क्या किया है, कढ़ाई में तेल गरम कर लिया है और उसमें डाल दिया है मेथी दाना और ये डाल दिया जीरा। मेथी दाना और जीरा डाला है, ज़्यादा इसमें कुछ भी नहीं डालना है हमें। मैं इस तरह से ही बनाती हूँ तो आप एक बार देख लीजिए। और ये डाल दी हमने हरी मिर्च जो काट कर रखी थी, बस ये इतनी चीज़ें हमें डालना है इसमें। अभी फ़िलहाल तो इतना ही डालना है और इन्हें अच्छी तरह से हम भून लेंगे। हरी मिर्च, मेथी और क्या लिया है जीरा। और ये फिर ले ली मैंने लाल मिर्च पाउडर। अब इसमें मैं लाल मिर्च पाउडर और कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर दोनों ही मतलब मिर्ची का यूज़ कर रही हूँ। और ये ले लिए हल्दी। और इसमें धनिया पाउडर भी डालना रहता है, तो मैं निकाल नहीं पाई थी इसलिए मैंने इसको बाद में डाल दिया धनिया पाउडर। और उसके बाद फिर हमें इसे अच्छे से कद्दू डालकर मिक्स कर देना है। और मैं हींग शुरू में नहीं डाली है, इसीलिए मैं अब डाल रही हूँ इसमें। तो अभी तो क्योंकि सब्ज़ी डाली है तो भूनने में टाइम लगेगा, सब्ज़ी को थोड़ा थोड़ा पकने में टाइम लगता है। वैसे कद्दू बहुत जल्दी पक जाता है। अब हम इसे ढककर रख देंगे। ये देखिए अब मैं क्या कर रही हूँ, इसे दूसरी तरफ शिफ्ट कर दे रही हूँ। वहाँ पे मतलब ये पकते रहेगी सब्ज़ी, तब तक हम यहाँ पर दाल फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए मैंने एक कढ़ाई रख दी है, इसमें हमने तेल डाल दिया है। अब ये डाल दिया मैंने राई के दाने, सरसों आप जो भी डालते हैं, और फिर डाल दिया है इसमें जीरा। ये जीरा डाल दिया, राई थोड़ी चटक जाए ना उसके बाद जीरा डालते हैं ना तो टेस्ट बहुत अच्छा आता है। राई अच्छे से सब फूट जाती है ना तेल में, फिर जीरा डालना चाहिए दाल में। और ये हींग डाल दी है। हींग आपको लग रहा होगा मैंने बहुत ज़्यादा डाली है, पर ये हींग ना तेज़ नहीं है, इसलिए थोड़ी ज़्यादा ही डालना पड़ता है। तो ये मैंने फिर लहसुन भी डाल दिया है जो चॉप करके हमने रखा था। लहसुन थोड़ा सा ब्राउन हो जाता है, बहुत ज़्यादा नहीं जलाना है हमें, थोड़ा ब्राउन हो जाए ना, फिर ये प्याज और हरी मिर्च एक साथ में ही हम डाल देंगे। मैं इस तरह से ही दाल फ्राई करती हूँ। अब ये देखिए हमारी सब्जी भी तब तक पक चुकी है, थोड़ी सी कच्ची थी, ज़्यादा नहीं थी। फिर मैंने इसमें क्या किया, अमचूर पाउडर डाल दिया है। अब कद्दू में ना अमचूर पाउडर डालना बहुत ज़रूरी रहता है, तो ये अमचूर पाउडर डालकर अच्छे से मिक्स कर दिए सब्जी को। सब्जी और दाल दोनों एक साथ ही हमारी तैयार हो रही हैं। और फिर इसमें मैंने हरा धनिया भी काट कर डाल दिया है, क्योंकि जो पहले धनिया काटा था ना वो हमने दाल के लिए काटा था, उसको भी हम डाल सकते थे इसमें।
पर मैंने साथ के साथ काट भी दिया है। अब देखिए साथ में ही क्या हुआ है कि प्याज भी भुन चुकी थी ना तो उसमें मैंने टमाटर ऐड कर दिए हैं कढ़ाई में। अभी टमाटर भी ऐड कर दिए हैं तो वो भी भुन जाएँगे। और यहाँ पर हमारी सब्ज़ी भी भुन गई अच्छे से। अब हरा धनिया डाल दिया है, अब सब्ज़ी हमारी वैसे बनकर तैयार है। हम सब्ज़ी को ढककर अलग से रख दिया है मतलब गैस बंद कर दिया है। कद्दू की सब्ज़ी बन गई है। अब ये क्या किया है कि थोड़ा हरा धनिया मैंने टमाटर के साथ भूनते समय भी डाल दिया है। अब ये मैं दाल में डाल रही हूँ, दाल के तड़के में लाल मिर्च पाउडर। और ये थोड़ी सी डालेंगे हम कलर के लिए कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और ये थोड़ी हल्दी डालेंगे, क्योंकि मैंने हल्दी पकते समय भी डाली थी इसलिए। अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। अब ये हमारी दाल का कुकर देखा, बिल्कुल पूरा ऊपर से ना पीला पीला हो गया था। अच्छी तरह से भुन गया है। नमक वीडियो में शायद नहीं आ पाया है। नमक मैंने सब्ज़ी में भी डाला है, दाल में भी डाला है। टेस्ट के हिसाब से आप नमक डाल सकते हैं। अब ये मैं डाल रही हूँ कसूरी मेथी। थोड़ी सी कसूरी मेथी डाल देते हैं दाल फ्राई करते समय तो बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और दाल भी मैंने इसमें अच्छे से ऐड कर दी है। अब हमारी दाल बनकर तैयार है और वहाँ सब्ज़ी बनकर तैयार है। और ये देखिए, चावल भी हमने पानी डालकर कुकर में रख दिया है। मैंने कुकर के, कुकर को धो लिया था, लेकिन कुकर का जो ढक्कन है ना, उसे नहीं धोया था। अंदर से धो लिया था, ऊपर से ऐसे ही रहने दिया था। और मेरे को जल्दी थोड़ी खाने की जल्दी हो रही थी ना इसलिए कि बच्चों को भूख भी लग गई थी। और ये देखिए पीला पीला जो दिख रहा था ना ऊपर, दाल गिर गई थी। अभी देखिए हम झटझट से सब्ज़ी सब्ज़ी बन गई, दाल बन गई और चावल रख दिया। गरम गरम बनने के लिए चावल रख दिया, तब तक रोटी भी बना लेते हैं। रोटियाँ क्या हुआ ना कि ज़्यादा नहीं बनाना था, थोड़ी सी ही रोटी बनाना था, क्योंकि दाल चावल में ज़्यादा रोटी खाते भी नहीं है इसलिए। तो ये देखिए ज़्यादा रोटी नहीं बनाई थी तो फटाक से रोटी भी बन गई हमारी। अब मैं ये घी लगा कर रख देती हूँ रोटी में। इस तरह से घी मैंने लगा लिया रोटी में। दाल चावल सब्ज़ी रोटी, सिंपल सा हमारा आज का खाना है। आप ज़रूर बताइए कि ये मेरी थाली आपको कैसी लगी दाल चावल सब्ज़ी रोटी की, जो मैंने आज बनाई है। डेली में वैसे सबके घर यही बनता है। अब ये कुकर की सीटी भी हमारी हो गई है। चावल भी हमारे पक चुके हैं। चावल को ना लास्ट में ही बनाती हूँ मैं हमेशा, वैसे सभी बनाते होंगे क्योंकि गर्म रहते हैं ना, आखिरी में बनाते हैं खाना बनने के बाद, और चावल अच्छे से फूल भी जाता है जब धो के रखते हैं तो। अब ये देखिए हम सर्व कर देते हैं, थाली लगा देते हैं। तो ये है हमारी कद्दू की सब्ज़ी, जो कि बहुत अच्छी बनी थी। थोड़ी कम तीखी थी लेकिन अच्छी बनी थी। और ये हमारी है दाल।
ये मैं सर्व कर दे रही हूँ। दाल में तो अच्छा तीखा था वैसे। अब हम रख देंगे थाली में रोटियाँ। दाल, सब्ज़ी और रोटी। और ये रख दिए हमने अब चावल। चावल भी गरम गरम चावल है बिल्कुल। कुकर अभी ही खोला है। और ये डाल दिया हमने चावल के ऊपर से घी। क्या आप भी इस तरह से चावल के ऊपर घी डालते हैं या बनते समय डालते हैं? कि दाल में भी थोड़ा सा घी डालते हैं और ये रख दिया है अचार। दाल, चावल, सब्ज़ी, रोटी, अचार और एक पापड़ को मैंने इस तरह से मतलब गैस पर ही सेक लिया था और ये हमारी थाली बनकर तैयार है। आप कमेंट कर कर ज़रूर बताइए कि थाली आपको आज की कैसी लगी। दाल, चावल, सब्ज़ी, रोटी, पापड़, अचार की थाली हमारी सिंपल थाली है, पर बहुत टेस्टी बना था खाना। और आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए और शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। ये हमारी थाली आज की है। Thank you.